जय श्री राम। नमस्कार, अभिनंदन, आभार। मैं हूं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer Numerologist LalKitab and vastu consultant. Kitchen के बारे में बहुत सारी वीडियोस मैंने पहले भी यूट्यूब पर डाली हैं भाई, कि किचन डिसाइड करती है हमारे घर की कि हमारे घर में कितनी खुशियां रहने वाली हैं, कितने दुख आने वाले हैं, कितनी परेशानियां रहने वाली हैं, कितनी बीमारियां रहने वाली हैं, या फिर कितने सुख हमारे जीवन में आने वाले हैं, कितनी समृद्धि, कितना ऐश्वर्य, कितने नए आयाम, नई ऊंचाइयां हमारे जीवन में आने वाली हैं, ये डिसाइड करती है हमारे घर की किचन। अगर हम अपने किचन को वास्तु के हिसाब से बिल्कुल मेंटेन कर लें तो हमारे जीवन की 50% समस्याएं वैसे ही खत्म होनी शुरू हो जाती हैं। आज बात करेंगे किचन का एक छोटा सा पार्ट, चकला और बेलन। शायद आप सबकी किचन में होता है और आप शायद आपने सोचा नहीं होगा कि एक चकला बेलन की पोजीशन बदलने से या उसको सही तरीके से इस्तेमाल करने से आपका जीवन बदल सकता है। केवल किचन ही नहीं, किचन की वस्तुओं को यदि सही तरीके से ना रखा जाए या उसकी खरीदारी का समय सही ना हो तो भी वास्तु दोष लगता है। वास्तुशास्त्र में रसोई के लिए बहुत सारी बातें बताई गई हैं जिनका पालन किया जाए तो आपके घर में सुख शांति के साथ धन की कभी कमी नहीं होगी। खासतौर पर रसोई के सामान का वास्तु के हिसाब से रखरखाव और खरीदारी आपको बहुत सारे शुभ फल दे सकता है। रसोई में वैसे तो बहुत सारे सामान होते हैं, बर्तन होते हैं, सभी का अलग-अलग महत्व होता है, सभी का अलग-अलग यूज होता है हर हर चीज का। मगर आज हम चकला और बेलन से जुड़े वास्तुशास्त्र के बारे में बात करेंगे। ये जो टिप मैं आपको देने जा रहा हूं आज चकला और बेलन का, इसका अनुसरण करने मात्र से आपको कई तरह के लाभ मिलेंगे। वैसे तो रसोई में रखी हर चीज, हर बर्तन साफ सुथरा ही होना चाहिए, क्योंकि वहां का हम भोजन ग्रहण करते हैं तो साफ रहेगा तो वैसे ही बीमारियां कम होंगी। मगर चकला बेलन की सफाई पर आपको विशेष ध्यान देना है। चकला बेलन का जब भी प्रयोग करें उसके बाद उसे साफ जरूर करें। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि चकला बेलन यूज करने के बाद और किसी कपड़े से ऐसे ही झाड़ करके घर में रख दिए जाते हैं एक साइड में किचन में। ऐसा नहीं करना है। चकला बेलन को हमेशा साफ करके ही रखना है। बहुत सारी महिलाएं चकला और बेलन पर रोटियां बेलकर उन्हें ऐसे ही रख देती हैं, मगर चकला बेलन की सफाई में लापरवाही बरतने से रोग और धनहानि हो सकती है। इसलिए चकला बेलन रोज धुलकर और उसे सुखाकर रखें। ऐसा करने से आपका परिवार निरोगी रहता है, आपके घर में बीमारियों का आगमन नहीं होता है या फिर कम से कम होता है। आपने कहावत तो सुनी होगी सबने कि जहां चार बर्तन होते हैं वहां आवाज तो आती है भाई। अक्सर कुछ घरों में लड़ाइयां होती हैं तो बड़े बुजुर्ग भी यही एक बात बोलते हैं कि भाई दो बर्तन हैं तो आपस में खड़केंगे, आवाज तो आएगी। बस रसोई में बर्तनों की आवाज जितनी कम आए उतना वास्तु के हिसाब से ज्यादा अच्छा होता है, ये आपको जरूर ध्यान रखना है। आपकी किचन में जितनी कम आवाज होगी आपके बर्तनों की, उतना वास्तुशास्त्र के लिहाज से अच्छा होता है और उतना आपके जीवन में ज्यादा खुशियां आती हैं। खासतौर पर रसोई में जब जब चकला और बेलन का इस्तेमाल करें, कोशिश करें कि उसमें से आवाज ना आए। ज्योतिष शास्त्र की माने तो चकले से जो आवाज आती है वो धन हानि का कारण बनती है। इसलिए जब भी आप चकले का इस्तेमाल करें तो पहले उसके नीचे एक कपड़ा रख लें, उससे आवाज नहीं होती है। चकला बेलन खरीदने का भी बहुत महत्व है। अगर आप अपनी रसोई के लिए नया चकला या नया बेलन खरीदना चाहती हैं या चाहते हैं तो आपको वास्तु के हिसाब से उचित दिन नया चकला बेलन घर लाना चाहिए। यदि आप लोहे या स्टील का चकला बेलन खरीद रहे हैं तो भूल कर भी शनिवार के दिन ये खरीदारी आप ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा। यदि आप लकड़ी का चकला बेलन ले रहे हैं तो इसे पंचक के समय में, यानी जब पंचक लगे होते हैं, मंगलवार और शनिवार के दिन गलती से भी ना लें, अदरवाइज बहुत ज्यादा धनहानि हो सकती है। चकला जब भी खरीदें बुधवार के दिन ही खरीदें, अत्यंत शुभकारी माना जाता है। रसोई में हर सामान रखने का सही स्थान होता है। चकला बेलन आप यूं ही कहीं भी नहीं रख सकते हैं। वास्तु के हिसाब से चकला और बेलन सुखाकर ही रखना चाहिए और इसे कभी भी उल्टा ना रखें। चकला और बेलन के लिए बाजार में स्टैंड आता है, आप वो खरीद सकते हैं, वो आपके लिए लाभकारी रहेगा। चकला और बेलन को खड़ा करके रखें और पटकर बेलन को ना रखें। आटे के ड्रम या पानी के बीच में चकला बेलन कभी ना रखें। ऐसा करने से आप अपने जीवन में, अपने परिवार में बीमारियों को या रोगों को न्योता देते हैं और धन हानि होना तो लाजमी है। वास्तु में तो यह भी बताया गया है कि चकला और बेलन की धातु क्या होनी चाहिए। वास्तु के हिसाब से चकला और बेलन दोनों ही स्टील के हों तो यह सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। वहीं लकड़ी के चकला बेलन का यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो यह आपको और आपके परिवार वालों को रोगी बनाता है। और आपने अक्सर देखा होगा कि ज्यादातर घरों में लकड़ी के ही चकला बेलन का इस्तेमाल होता है, या फिर ज्यादातर घरों में पत्थर के यानी मार्बल के आजकल जो चकला बेलन आ रहे हैं उनका इस्तेमाल होता है, जबकि स्टील का चकला बेलन ही यूज करना सबसे उत्तम माना गया है, सबसे श्रेष्ठ माना गया है। इससे आपके घर में बीमारियां खत्म होती हैं, धनागमन हमेशा बना रहता है, आप सबको निरोगी भी बनाता है।
छोटी छोटी वास्तु की टिप्स हम हमेशा आपके लिए लाकर लेकर के आते होते हैं, लेकिन क्या आप फॉलो भी करते हैं? जरूर करिएगा। बहुत छोटे छोटे टिप्स हम आपके लिए लेकर के आते हैं। अगर ये छोटे छोटे टिप्स आप फॉलो करेंगे तो जीवन आपका खुशियों से जरूर भर जाएगा, जीवन में आपकी समस्याएं जरूर खत्म हो जाएंगी। अगर आपको हमारी ये वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे, सबसे पहले आपको मिले। फेसबुक पर भी आप हमें लाइक और फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन या ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी विदा लेना चाहूँगा, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।